नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। बॉलीवुड के भाईजान Salman Khan को रविवार को जान से मारने की धमकी दी गई। Salman Khan और उनके पिता सलीम खान को धमकी भरा लेटर भेजा गया है। ये लेटर सलमान के पिता सलीम खान को मिला था जब वो जॉगिंग करने के लिए गए हुए थे। लेटर मिलने के बाद पुलिस ने अज्ञात शख्स के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और जांच शुरू कर दी है। सूत्रों के मुताबिक अब इस मामले में मुंबई पुलिस ने Salman Khan और उनके पिता सलीम खान की सुरक्षा बढ़ा दी है। वहीं सोमवार को इस मामले को संज्ञान में लेते हुए महाराष्ट्र गृह विभाग ने उनकी सुरक्षा के कड़े इंतजाम करने का फैसला किया है। खत में सलमान और सलीम खान का हाल Siddhu Moosewala की तरह करने की धमकी दी गई है। पंजाबी सिंगर Siddhu Moosewala की मौत से अभी बॉलीवुड उबरा भी नहीं है कि अब Salman Khan को ये धमकी भरा लेटर भेजा गया है। सलीम खान जब सुबह जॉगिंग के बाद वहां पर बेंच पर बैठे तो उनके और उनके बेटे Salman Khan के खिलाफ धमकी भरा एक पत्र उन्हें मिला। इस लेटर में लिखा था कि सलीम खान, Salman Khan बहुत जल्द तुम्हारा हाल Siddhu Moosewala जैसा होगा। धमकी के बाद सलीम खान ने इसकी शिकायत पुलिस से की। सलीम खान के बयान को दर्ज कर पुलिस ने आईपीसी के सेक्शन 506 के तहत मामला दर्ज कर लिया है। Salman Khan को धमकी मिलने के बाद से उनके फैंस परेशान हैं। साथ ही दबंग खान को इस तरह से धमकी दिए जाने से इंडस्ट्री भी शॉक्ड है। बॉलीवुड के दबंग को मिली धमकी के बाद उनकी सिक्योरिटी बढ़ाने का फैसला लिया गया है। हाल ही में पंजाबी सिंगर Siddhu Moosewala की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पंजाब के मनसा के जवाहर के गांव के पास कुछ अनजान लोगों ने सिद्धू का सीना गोलियों से छलनी कर दिया था। सिद्धू की मौत का इल्जाम गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई पर है। बिश्नोई ने Salman Khan को साल 2018 में धमकी भी दी थी। इसके बाद से इंडस्ट्री में शोक पसरा हुआ है। वर्क फ्रंट की बात करें तो Salman Khan जल्द ही कैटरीना कैफ के साथ टाइगर 3 में नजर आने वाले हैं। ये फिल्म अगले साल सिनेमाघरों पर रिलीज होगी। तो वहीं पंजाब की कैटरीना कैफ यानी कि शहनाज गिल के साथ कभी ईद कभी दिवाली की शूटिंग भी शुरू हो चुकी है। बाकी की अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।